बिसमिले रह्मेनी रहीम असलाम आलेकुम विवर्स वेलकम टू मैं चैनल विवर्स आज हम आपको फ्रॉग बनाना बता रहे हैं ओपन स्टाइल फ्रॉग है विवर्स इसके लिए हमने प्लेन और प्रिंटिट खपड़ा दिया है जो कि बहुत ज्यादा नहीं है विवर्स मैं आपको इसकी प्रिमाईश बता देती हूँ डबल फोल्ड विवर्स हमने ये फैबरिक को रखा है तो देखिए जो लेंग हमने ली है वो तकरीबन 19 इंचेज है और विट आपको मैं फैबरिक की बता देती हूँ विट तकरीबन हमारे पास 16 इंचेज है ये देख लीजिए और विवर्स अब हमने इस तरीके से रखना है कि हमने फ्रंट और बैग दोनों पीसिस की एक साथ कटिंग करनी है तो हम ये फ्रंट पीस 7 इंचेज एक साइट से प्रिमाईश करेंगे विवर्स देखिए 7 इंचेज और अब 7 इंचेज की प्रिमाईश हमने दूसरी साइट से करने है सेम तरीके से विवर्स प्रिमाईश कीजिए और ये देखिए विवर्स बहुत ही इजी टेकनीक है फ्रंट और बैग पीस एक स्क्वेर पीस में से किस तरीके से बनाया जाए ये हमने इस तरीके से फैबरिक को फोल्ड किया है और अब हम कर देंगे सेंटर से कट इस फैबरिक को ताकि ये हमारा बैग पीस उपर की साइट जो आप देख रहे हैं वो फ्रंट पीस है और नीचे की साइट जो है वो बैग पीस है दोनों पीसे कटिंग हो जाएंगे फ्रंट पीस क्योंके वीवर्स हमने ओपन बनाना है फ्रंट साइट से तो आप देख रहे हैं बॉर्डर आपको नजर आ रहा होगा फ्रंट पीस में और यह देखी बैक पीस है बैक पीस से कट नहीं हुआ है जुड़ा हुआ है बस फ्रंट पीस के हमारे पास यहां दो हिस्से हो चुके हैं जोके राइट और लेफ्ट दोनों साइट के होंगे तो वीवर्स अप्टिमाइश करते हैं शोल्डर की 6 इंचिस तक्रीबन हमने विट लेनी है लेंथ भी वीवर्स हमने 6 इंचिस ही रखनी है आम हॉल की लेंगे वीवर्स 6 इंचिस लेंथ और तक्रीबन 2 इंचिस यहां ने वेट ली है आम हॉल की क्योंकि बच्चियों की जो आम हॉल होते हैं इनकी वेट 2 इंचिस ही होती है बहुत ज्यादा नहीं रखते हैं और पे पहले ही कट कर चुकते हैं neckline बना लेते हैं front piece की neckline की जिए width है 2 inches ले लेगे length और width हम इसके 2 inches ही लेंगे round neckline बनाएंगे तो ये देखे round हमने इसके shape draw कर ली है front piece की weaver हमने deep neckline cutting करनी है तो देखे टू बाई टू की है हमने फ्रेंट पीस की नेकलाइन कट की है और बैक पीस की नेकलाइन की जो विर्थ है हमने सेम रखनी होती है लेकिन लेंट बन इंचेस कम कर देंगे बैक पीस और फ्रेंट पीस की नेकलाइन की कटिंग के बाद weaver's shoulder की हलकी सी cutting की और इसके बाद नीचे से हमने हलकी सी गॉलाई की है इसके बाद देखें विवर्स जो हमारी shirt है वो मुकमल cutting हो चुकी है अब इसकी designing के लिए हमने plain fabric लेना है और इस fabric को हमने इस तरहा है कि ट्राइंगल को अब इसे सेंटर से करेंगे क्योंकि हम बना रहे हैं इसकी पाइप इन के आपको विटप का M अगर आपको बहुत ज्यादा लगती है तो आप 1.5 इंचिस कर लीजिए और इसी तरीके से प्रिमाइश करते हुए नीचे तक 1.5 इंचिस की प्रिमाइश करके इस फैबरिक को कच कर लीजिए इस तरीके से विवर्स हमने ये तक करीबन 4 तू 5 स्ट्रिप्स कच करनी है जो कि उरेब की पाइपमिन बनेगी देखे विवर्स ये हमने आम हो और नेकलाइन के लिए पाइपमिन की कटिंग की है अब आपको रखकर दिखाएंगे कि हमने किस जगापर ये पाइपमिन एड़ करनी है सबसे पहले विवर्स फ्रांट और बैक के पीसिस को ठीक तरीके से रख लेंगे और इन पीसिस को रखने के बाद विवर्स ये पाइपमिन जो है हमारे पास इसे हमने नेकलाइन में लगाना है फ्रांट बैक दोनों साइट और ये ही पाइपमिन विवर्स हमने आम होल में एड़ करनी है इस तरीके से आम होल में लगाएंगे पाइपिन तो यह बहुत ही खुबसूरत लुग देगी जो फ्रॉक है अब विवर्स हमने फ्रंच में प्लाकेट बनाना है तो यहां हमारे पास फैबरिक है इसे हमने फोल्ज करकर स्पर स्टिच करना है same length रखेंगे विवर्स और width तकरीबन हमारे फैबरिक की two inches होगी और इसमें हमने यह पाइपिन स्टेट पाइपिन एड़ करनी है देखे इस तरीके से यह पाइपिन हमने इसमें स्टेच करनी है plain fabric है विवर्स आप इसकी पाइपिन बना कर इसमें लगा सकते हैं देखे विवर्स हमने बिल्कुल स्ट्रेट पाइपिन के लिए फैब्रिक को कट किया है पहले हमने औरेप की पाइपिन बनानी थी तो फैब्रिक को दूसरी तरीके से कट किया था फोल्ड करके रपकर और इस पर यह तरीके से फैब्रिक रखेंगे जो printed fabric है हमारे पास और यह हमारी जो पटी है प्लाकेट है वो ready हो जाएगी अब विवर्स हम आपको stitching करना बताएंगे तो stitching के लिए सबसे पहले हमने front side पर प्लाकेट बनाना है तो प्लाकेट बनाने के लिए हमने जो पटी की cutting की थी fabric की हम इस पर stitching करेंगे बैक साइड से रखना है विवर्स हमने fabric का आप देख रहे हैं बैक पर हमने पटी की back piece रखी है back side यानिके और अब इस पर बिल्कुल straight stitch किया है इसके पाद इस पटी को front side पर fold करकर stitch करेंगे तो stitching से पहले जो आप देख रहे हैं plain border है हम इसे fold करेंगे और जो fabric हमारे front piece का है इसकी हमने front side पर रखना है यह fabric और यह इस तरीके से पटी को बना लेंगे यानिके प्लाकेट को बना लेंगे मुकमल stitch कर लेंगे वीवर्स और extra जो fabric हमारी पटी है fabric की इसे कच कर लेंगे यह देखे जो front side है इसकी हमने right side की placket complete कर ली है अब विवर्स हमने left side पर भी same तरीके से placket बनानी है तो इसमें विवर्स हमने left side के fabric पर जो कपड़े की पती है जो हमार पास fabric की हमने strip कट की है इसे रख कर stitch करना है सेम तरीके से विवर्स stitching कर लेंगे इस piece पर भी अब front side से ही क्योंके हमने design करना है इसमें pipe in add करनी है तो आपको बताते हैं आपने pipe in किस तरीके से add करनी है इसमें यह देखिए हमारे पास pipe in है pipe in के fabric में हमने dory add करनी है सबसे पहले डोरी रखने के बाद center में fabric के fabric को फोल्ज करेंगे और जो हमने shirt piece पर fabric लगाया है प्लाकेट बनाने के लिए इस पर इसे रख कर इस तरीके से रख लीजिए विवर्स और फिर इस पर stitching कर लीजिए क्योंकि हम pipe in add कर रहे हैं तो यहां हम जो पैर होता है machine का इसे change कर लेंगे यह देखिए change करेंगे विवर्स हमने इसे यहां पर लगा देना है और इसके पाद pipe in को fold करकर इसमें center में dory रखेंगे और पहले हम यह pipe in stitch करेंगे सिंगल फैब्रिक पर विवर्स आप देखिए हम यह pipe in stitch करें जो हमने पटी लगाई है फैब्रिक की shirt पीस पर इसे हमने stitching करनी है इस पर pipe in रखकर stitch कर रहे हैं front side से आपको दिखा देते हैं थोड़ा करीब से बहुती easily stitching हो जाती है इस तरीके से और बहुती neat pipe in जो हो ready होती है देखिए अब हमने इस फैब्रिक को front side पर इस तरहां रखकर stitch करना है इसके उपर इस तरहां stitch करने के बाद विवर्स जो हमारी front की प्लाकेट है वो बहुती neat और बहुती खुबसूरत ready हो जाएगी यह देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर दीजिए अब विवर्स हमने shoulder के stitching करनी है तो front और back दोनों pieces को रखकर हम इसके shoulder के stitching कर लेंगे shoulder के stitching के बाद विवर्स हमने arm hole में और neck line में pipe in लगानी है तो हमने same तरीके से pipe in add करनी है जिस तरह हमने front piece पर pipe in लगाई है यह देखिए pipe in को हमने center में रखना है और इस तरह फोल्ट करकर इस पर रखकर stitch करेंगे देखें विवर्स इस तरीके से जो हमारा plane fabric है वो उपर की side extra होना चाहिए आप देख रहे हैं आपको थोड़ा करीब से हम दिखाते हैं विवर्स यह देखें इस तरीके से अंदर की side हमने डोरी रखी है side में हमने fabric को करना है जो plane fabric है वो उपर की side होना चाहिए ताके हम इसे पीछे के साइड फोल्ड करकर अगें स्टिच करें तो नेक लाइन बहुत ही नीड बन जाएगी विवर्स आपने एहतियाद से स्टिचिंग करनी है ना ही आपने पाइपन को खेंचना है और ना ही जो हमारा फैबरिक है शर्ट पीस का इसे खीच के रखना है जो नेक लाइन है वरना खराब हो जाएगी वो और देखिए जो पाइपन में हमने जोड अगर लगाए हैं तो उन्हें भी खोल कर इस तरीके से रखकर स्टिच करना है देखिए विवर्स बैक पीस में पाइपन तक्रीबन कम्प्लीट होने वाली है और यह अब हम फ्रन्ट पीस की नेक लाइन की तरफ आ चुके हैं देखिए फ्रन्ट पीस भी तक्रीबन कम्प्लीट हो चुका है अब विवर्स हमने इस फैब्रिक को फोल्ट करकर स्टिच करना है तो सबसे पहले हमने फोल्ट करने से पहले विवर्स जो पाइपन हमने एड़ की है इसमें और नीचे वाले पीस में हमने कट्स लगाने हैं ताकि जब इसे फोल्ट करकर स्टिच करें तो एजिले स्टिचिंग हो जाए और इसमें कोई जोल ना आए सलवर पगेर ना आए इससे जो हमारी नेक लाइन है इसकी नीटनेस में फर्क आ सकता है तो यह कट्स लगाना विवर बहुत ज़रूरी है कट्स लगाने के बार आगे से हमने फैब्रिक को फोल्ट करना है पाइप इन फोल्ट करनी है हाफ जो पाइप इन का फैब्रिक है और इसे फोल्ट करने के बार देखे फ्रंट साइड से हम स्टिच कर लेंगे आप तेहें तो बैक साइट से भी स्टिच कर सकते हैं बैक साइट से आपको स्टिच करकर दिखाते हैं नीट नैक लाइन बनती रहे की विवर्स अगर आप कपरे को नहीं खीचेंगे और ना ही पाइपन को आप खीचेंगे तो बहुत ही नीट नैक लाइन बनेगी और ये विवर्स हम नैक लाइन कम्प्लीट स्टिच कर चुके हैं ये देखिए आपको थोड़ा करीब से दिखाते हैं नैक लाइन बहुत ही नीट बन चुकी है पाइपन आप देखिए बहुत ही खुबसूरत पाइपन रेडी हो चुकी है अब इसके बाद विवर्स हमने आम होल की पाइपन बनानी है तो आम होल की पाइपन के लिए हमने फैबरिक लेना है जोके हमने पाइपन के लिए कट किया है और सेम तरीके से जिसरा हमने नेक लैंड में पाइपन बनाई है लगाई है सेम तरीके से हमने आम होल में भी पाइपन लगानी है देखे विवर्स पाइपन हमने सेंटर में रखी है फैबरिक के ऊपर और अब हमने इस पर स्टेचिंग करनी है और सेम आम होल के फैबरिक को भी हमने नहीं खीचना है और नहीं पाइपन को खीचना है इससे हमारी जो आम होल है इसके स्टेचिंग में पाइपिन में और नीटनेस में फरका सकता है तो आप बिल्कुल भी मत खीचे किसी भी साइट से फैबरिक को और इसमें भी विवर्स जैसे हमने नेक लाइन में कट्स लगाए थे सेम तरीके से इसमें भी कट्स लगाने के बाद इसे फोल्ड करकर स्टेच करना है जदे के पाइपिन के फैबरिक को फोल्ड करेंगे और अब इस पर करेंगे स्टेचिंग देखे विवर्स हम दोनों साइट की पाइपिन भी कम्प्लीट कर चुके हैं आर्म होल की अब हमने करने हैं फ्रॉक के साइट के स्टेचिंग देखे नेक लाइन बना ली है आर्म होल भी कम्प्लीट हो चुके हैं फ्रंट का जो हमारा स्लेट है प्लैकेट है वो भी कम्प्लीट हो चुका है अब वापस हमने पैर जो चेंज किया था इसे अगेन चेंज करेंगे और दूसरा पैर जो होता है मशीन का इसे एड़ करेंगे मशीन में और अब करेंगे वीवर साइड की स्टिचिंग तो साइड के स्टिचिंग के लिए हमने एहतियाथ से स्टिचिंग करने हैं आम होल की जो फैब्रिक है दोनों उपर नीचे एहतियाद से रखने यानि कि यह आगे पीछे नहीं होने चाहिए सेम साइज होना चाहिए इन दोनों पीसिस का उपर की साइट से भी और नीचे की साइट से भी और तकरीबन हाफ इंचिस के गैप से विवर्स हमने यह स्टिचिंग करनी है दूसरी साइट भी विवर्स हमने सेम साइज की स्टिचिंग करनी है हाफ इंचिस के गैप से अब विवर्स नीची का जो घेर है इसे भी फोल्ड करकर स्टिच कर लेंगे यह देखिए फैब्रिक को हमने हलका सा फोल्ड करना है अगेन फोल्ड किया है और अब इस पर करेंगे स्टिचिंग करेंगे स्टिचिंग देखें विवर्स घेर के स्टिचिंग के बाद जो हमारी फ्रॉब्रिक करेंगे इसे पर करेंगे स्टिचिंग करेंगे स्टिचिंग करेंगे स्टिचिंग